If an amount of rupees 80 becomes 96 in two years in the bank account which gives simple interest, then the amount of 6200 will become dash in same account after five year. Okay, simple interest का क्वेश्चन है, सी पी ओ 2023 में आया है। ओके, तो चले करते हैं। सबसे पहले क्या करना है, सिंपल इंटरेस्ट का क्वेश्चन है। 80 जो है वो हुआ है कितना, 96 हुआ है। ओके, तो कितना में हुआ है, दो साल में हुआ है, ये टाइम दिया है। ओके, दो साल में हुआ है। तो दोनों का डिफरेंस देखिए कितना है, 16 का डिफरेंस है। जो डिफरेंस है ये क्या है, ये इंटरेस्ट है, तो अगर ये इंटरेस्ट है तो ये प्रिंसिपल है। ओके, तो फर्स्ट केस का ये वाला है। सेकंड केस में क्या दिया है, फर्स्ट केस का पहले कर लेते हैं। यहाँ से प्रिंसिपल दिया है मुझे 80, सिंपल इंटरेस्ट का फार्मूला पी आर, आर मुझे पता नहीं है, पी आर टी टाइम मुझे दो साल दिया है, बाय हंड्रेड इंटू इंटरेस्ट क्या है मेरा सोलह, कीजिए कैंसिल, जीरो जीरो कीजिए फिर एक बार, फाइव टू वन जो टू, टू फाइव जो टेन, यहाँ से एक गया एक ही बार में एट वन जो एट, एट टू जो सिक्सटीन, यानी कि R equals to five two जो टेन, टेन परसेंट क्या है मेरा रेट आया। ओके, जो टेन परसेंट रेट आया वो मुझे सेकंड केस में पुट कर देना है। सेकंड केस में क्या बोल रहा है, six two double zero becomes कितना वो पता नहीं है, तो six two one two three ये हो रहा है, यहाँ पे कितना वो पता नहीं, ये ढूंढ ढूंढना है। तो ये ढूंढने के लिए सबसे पहले मुझे सिंपल इंटरेस्ट तो ढूंढना है। अगर मैं सिंपल इंटरेस्ट यहाँ का ये दोनों का डिफरेंस जैसे कि ये ये जो दिया है, अगर यहाँ पे मैं ये ढूंढ लूँगा तो ये दोनों प्लस करके मैं ये नहीं अमाउंट नहीं ढूंढ पाऊँगा, आराम से ढूंढ पाऊँगा। तो देखिए क्यों नहीं ढूंढ पाऊँगा, तो प्रिंसिपल मुझे दिया है, प्रिंसिपल दिया है मेरे सेकंड केस का टू सिक्स टू एक दो तीन जीरो, और रेट अभी अभी मुझे मैंने फाइंड किया टेन परसेंट, और नेक्स्ट केस का टाइम दिया है five year, that implies hundred तो नीचे फार्मूला से दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो गया। ओके, बचा क्या six two zero ten into five, तो क्या हो जाएगा six two zero into ten into five क्या हो जाएगा मेरा इकतीस सौ, यानी कि कहाँ पे लिखूँ, चलो यहीं पे लिख देता थर्टी वन एक दो तीन, ये हो जाएगा, ये हो जाएगा। तो ये मेरा क्या है, ये तो मेरा इकतीस सौ तो यहाँ पे आया, इकतीस सौ तो ये मेरा आ, सिंपल इंटरेस्ट आया, तो इकतीस हज़ार, सॉरी इकतीस, हाँ इकतीस हज़ार तो मेरा सिंपल इंटरेस्ट आया ना, तो मुझे तो अमाउंट फाइंड करना है। तो जैसे कि ये अगर ये माइनस करके ये निकाल सकता है तो ये और ये प्लस करके ये नहीं निकाल सकते हैं, यस। तो सिक्स टू डबल जीरो में थ्री वन ट्रिपल जीरो को सिक्स टू ट्रिपल जीरो में थ्री वन ट्रिपल जीरो का ऐड करने पर आ जाएगा मेरा कितना नाइन थ्री डबल जीरो, यानी कि ऑप्शन बी मेरा सही आंसर हो जाएगा। Thank you.